नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजार की चाल के अंदर। मैं हूँ आपके साथ अखिलेश राठी और बाजार की चाल में चर्चा होने जा रही है यहाँ पर एक बार फिर से कृषि फसलों के बारे में। जानेंगे कि आज सोमवार के दिन, हफ्ते के पहले कारोबारी दिन, शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा कारोबार करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है और एक्सपर्ट्स का क्या मानना है कि आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी बनती नजर आ सकती है, ये सब बाजार की चाल के अंदर जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे कैसर सीड से। तो देख रहे हैं यहाँ पे कैसर सीड के दिसंबर वायदा पैंसठ सौ चौंतीस पर कारोबार कर रहा है और पैंसठ सौ चालीस का हाई लगा चुका है, पौने तीन फीसदी की तेजी है। हम देख रहे हैं कि कैसर सीड के अंदर काफ़ी दिनों के बाद जो कीमतें हैं पैंसठ सौ के ऊपर देखने को मिली है। 6500 के लेवल्स पर हमने कैसर को पहले भी जाते हुए देखा है, लेकिन फिर वहां से चौंसठ सौ के लेवल पर सस्टेन होकर चल रहा था। वहीं आज हफ्ते के पहले कारोबार दिन कैसर सीड की कीमतों में एक अच्छी तेजी बनती नजर आई है। जो कैसर सीड की जो कीमतें हैं काफ़ी दिनों के बाद पौने तीन फीसदी की तेजी के साथ पैंसठ सौ के ऊपर कारोबार करती नजर आ रही हैं, ट्रेड करती नजर आ रही हैं शाम के कारोबारी सत्र में हफ्ते के पहले कारोबारी दिन। आपको बता दें कि कैसर की बुआई का जो रकबा है पिछले साल के मुकाबले इस बार थोड़ा कम रह सकता है। वहीं पहले जो कैसर सीड का जो बुआई का रकबा था वो ज़्यादा कम बताया जाता है। वहीं अब जो मानसून की जो बारिश इस, इस बार काफ़ी बेहतर हुई है, काफ़ी अच्छी हुई है, उसकी वजह से जो रकबा है उसमें थोड़ी बढ़ोतरी हो सकती है, हालांकि पिछले साल के मुकाबले कम ही रहेगा। और दूसरा, हमने कैसर सीड की कीमतों को एक कंसोलिडेशन के साथ कारोबार करते देखा था। इसका एक बहुत ही मुख्य कारण था, वो ये था कि एक तो ये कि पिछले साल जब कोरोना से पहले, पेंडेमिक से पहले जो चाइना था वो भारतीय कैसर सीड की जमकर खरीदारी कर रहा था। तब भारत सरकार ने इसके रिगार्डिंग एक अलर्ट भी जारी किया था कि जो कैसर है, जो चाइना है, भारतीय कैसर की जमकर खरीद कर रहा है। एक एग्रेसिवली परचेजिंग, एक अग्रेसिव बाइंग निकल के सामने आई थी चाइना की ओर से भारतीय कैसर सीड की, जिसकी वजह से हमने कीमतों में काफ़ी अच्छा उछाल भी आते हुए देखा था। तब की कीमतों के मुकाबले अगर अब की कीमतें देखें तो अब भी कीमतें ज़्यादा ही हैं, ठीक ठाक है, तेज़ी की ओर ही हैं। और अब देख रहे हैं कि कैसर oil का जो थोड़ा एक्सपोर्ट है वो थोड़ा कम देखने को मिला, हालांकि निर्यात मांग ठीक है लेकिन पहले के मुकाबले थोड़ी कम है। घरेलू लेवल्स की बात की जाए तो घरेलू स्तर पर जो डिमांड है कैसर की, अब वो धीरे-धीरे बनेगी, बढ़ेगी, जिसकी वजह से कैसर की कीमतों में कुछ तेज़ी बनते नज़र आएगी। तो कैसर की कीमतों में हाल फिलहाल में जो तेज़ी एकदम से नहीं बन रही है वो इसलिए नहीं बन रही है क्योंकि अभी पिछले साल हमने देखा था कि चाइना की तरफ से क्या भारतीय कैसे की अच्छी डिमांड थी। इस बार पेंडेमिक के बाद से चाइना और इंडिया के जो बिजनेस रिलेशंस हैं वो ज़्यादा खास देखने को नहीं मिल रहे हैं, जिसकी वजह से कैसे की कीमतों में एकदम से अचानक से जो उछाल आता है, अच्छी बढ़िया तेज़ी जो बनती नज़र आती है, अभी वो हाल फिलहाल में बनती नज़र नहीं आ रही है। तो लेकिन जो डोमेस्टिक लेवल्स पर जो डोमेस्टिक लेवल पर जो डिमांड होगी कैसे की, वो धीरे-धीरे ज़रूर बढ़ेगी। निर्यात मांग भी ठीक ही रहेगी, थोड़ी कम रहेगी लेकिन ठीक रहेगी, जिसकी वजह से कैसे की कीमतों में एकदम से तो नहीं लेकिन धीरे-धीरे तेज़ी देखने को मिलेगी। लंबी अवधि की बात की जाए तो अजय के केडी एडवाइजरी के मैनेजिंग डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक लंबी अवधि में कैसा सीड की कीमतें अड़सठ सौ से लेकर सात हज़ार तक का भी लेवल्स दिखलाती नज़र आ सकती हैं, लेकिन ये एकदम से नहीं देखने को मिलेगा। धीरे धीरे तेजी स्लो एंड कंसिस्टेंसी के साथ जो कैसा सीड की कीमतें हैं वो तेज होती नज़र आएंगी। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ से बिनौला खल की। तो देख रहे हैं हम बिनौला खल का दिसंबर वायदा 2530 पर कारोबार करता नजर आ रहा है, लगभग दो फीसदी की तेजी के साथ। हम देख रहे हैं कि बिनौला खल जो पिछले कारोबारी सप्ताह 2400 के घरों में देखने को मिला था, इस बार 2500 के लेवल्स पर देखने को मिल रहा है। बिनौला खल की कीमतों में देख रहे हैं कि हम एक बार फिर से कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है। बिनौला खल काफ़ी समय से एक सीमित दायरे कह सकते हैं कंसोलिडेशन का सामना करता नजर आ रहा है, लेकिन ओवरऑल रुझान जानकार जो हैं वायदा बाजार के और जो फिजिकल मार्केट के जो एक्सपर्ट्स हैं उनका यही मानना है कि बिनौला खल की कीमतों में पहले के मुकाबले काफ़ी शानदार तेज़ी निकल के आज सामने आ सकती है। बिनौला खल अगले साल तक जो कम से कम डबल तक देखने को मिल सकता है, काफ़ी अच्छे खासे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। आपको बता दें कि पोल्ट्री इंडस्ट्री की तरफ से बिनौला खल की डिमांड निकल के सामने आ सकती है। इसके पीछे का एक लॉजिक है और वो लॉजिक ये निकल के सामने आ रहा है कि पोल्ट्री इंडस्ट्री को, पशु चारा इंडस्ट्री को मौजूदा समय में हरे चारे की कमी देखने को मिल रही है, हरे चारे की मौजूदा समय में किल्लत देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से जो दूध उत्पादन है उसमें भी कमी हुई है। और जो बिनौला खल है, कॉटन सीड oil केक है, कपास खली है, वो एकमात्र ही ऐसा प्रोडक्ट कह सकते हैं, एक ऐसा उत्पाद है जो दूध की मात्रा को पशुओं में बढ़ा सकता है। तो हो सकता है कि पोल्ट्री इंडस्ट्री से बिनौला खल की मांग काफ़ी अच्छी निकले, इंडस्ट्रियल डिमांड निकल के सामने आए और पोल और बिनौला खल की कीमतों को पंख लगा दें। आपको बता दें कि केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक बिनौला खल अगले छः महीनों में चार हज़ार तक का भी लेवल्स दिखलाता नजर आ सकता है। तो बिनौला खल में लंबी अवधि में तेजी के लिए निचले स्तर पर खरीदारी में रहा जा सकता है और दिसंबर 2021 तक बिनौला खल की कीमतों में 2700-2800 तक के भी लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो ओवरऑल रुझान बिनौला खल की कीमतों में अभी तेजी का ही रहेगा।
यहाँ से बात करें अगर मसालों की तो हम देख रहे हैं धनिया का दिसंबर वायदा 8,802 पर कारोबार कर रहा है और 8,878 का हाई लगा चुका है, सवा दो फीसदी की तेजी है। हम देख रहे हैं कि धनिया की कीमतों में एक बार फिर से शानदार बढ़त बनती नजर आ रही है। दरअसल धनिया की बुआई का जो रकबा है थोड़ा घट सकता है इस बार, और दूसरा हमने धनिया का जो कैरी ओवर स्टॉक है पिछले दो सालों से लगातार कम होते हुए देखा है, जिसकी वजह से अब धनिया की जो कीमतें हैं वो थोड़ी-थोड़ी करके धीरे-धीरे कंसिस्टेंसी के साथ बढ़ती नज़र आ रही हैं। और भारतीय मसालों की जो निर्यात मांग है वो भी अब अच्छी देखने को मिल सकती है, निकल के सामने आ सकती है, जिसकी वजह से धनिया की कीमतों में भी एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो धनिया में अभी एक्सपर्ट्स तेज़ी की ही तरफ हैं। धनिया आने वाले दिनों में 9000 के भी लेवल्स दिखलाता नज़र आ सकता है। तो धनिया में 9000 के लेवल के लिए एक्सपर्ट्स अभी निचले स्तर पर खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। धनिया में वीकली क्लोजिंग 8200 8300 आना ज़रूरी है, तभी 9000 का भी जो लेवल है वो देखने को मिलेगा। बात करें यहाँ से अगर जीरे की, तो जीरे का दिसंबर वायदा देखने हैं 16,200 पर कारोबार कर रहा है और 16,600 का हाई लगा चुका है, दो फीसदी की करेक्शन है। हम देख रहे हैं कि जीरा आज एक बार फिर से 16,000 के ऊपर टिका हुआ है, 16,000 के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा है। दरअसल जीरे की जो निर्यात मांग है अब दिसंबर के मध्य तक, मान लीजिए कि 20 दिसंबर के आस बाद से निकलनी शुरू हो जाएगी और जीरे का भी जो कैरी ओवर स्टॉक है वो भी पिछले दो साल से लगातार कम होता नज़र आ रहा है। और डिमांड भी, अब शादी का माहौल है, शादी का सीज़न है, तो मसालों की जो डिमांड है ऑब्वियस सी बात है कि वो बढ़ेगी ही बढ़ेगी। तो घरेलू स्तर पर डिमांड निकलना और निर्यात मांग निकलना दोनों ही जो फैक्टर हैं जीरे की कीमतों को और तेज़ी की ओर लेके जा सकते हैं। 2022 में जीरे की कीमतों में अभी और शानदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो जो जीरा और धनिया कारोबारी हैं वो एक्सपर्ट्स द्वारा ऐसी जानकारी दी जा रही है कि वो सारा माल ना निकालें, कुछ माल को होल्ड भी करके रखें, जिससे कि साल 2022 में जीरा और धनिया में अच्छी खासी मुना अच्छा खासा मुनाफा कमा के चला जा सके। तो ओवरऑल रुझान धनिया और जीरे में अगले साल तक आ, आ, 2022 की शुरुआत में तेजी का ही देखने को मिलता रहेगा। आपको बता दें कि अजय केडी एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक जीरा 2022 में जनवरी, फरवरी और मार्च का मिड काफ़ी जीरे के लिए काफ़ी अच्छे रहने वाले हैं और अजय केडिया के मुताबिक जीरे में 21,000 तक के जो लेवल्स हैं वो भी देखने को मिल सकते हैं। तो अगर अब के कंपैरिजन में साल 2022 में जो अजय केडिया द्वारा लेवल दिया गया है वो कंपेयर किया जाए तो काफ़ी अट्रैक्टिव लेवल है, उन लेवल्स के लिए निचले स्तर पर खरीदारी में रहा जा सकता है।
बात करें यहाँ से अगर हल्दी की, तो हल्दी का दिसंबर वायदा देख रहे हैं सात हज़ार छः सौ छियानवे पर कारोबार करता नजर आ रहा है। हल्दी की कीमतों में आज छः फीसदी का ऊपरी सर्किट लगता नजर आया है। हम देख रहे हैं कि आज हल्दी की कीमतों में काफ़ी दिनों के बाद शानदार बढ़त देखने को मिली है। छः फीसदी का ऊपरी सर्किट लगता नजर आया है आज हल्दी की कीमतों के अंदर। सुबह को हमने हल्दी को 7,400 के घरों में कारोबार करते देखा था, वहीं अब देख रहे हैं 7,600 के ऊपर कारोबार करती नजर आ रही है। आपको बता दें कि हल्दी की, हल्दी का जो बुआई का जो रकबा है इस बार ठीक-ठाक देखने को मिला है, क्योंकि बारिश से का-, इस बार काफ़ी अच्छी बारिश देखने को मिली है, जिसकी वजह से हल्दी की कीमतों को सपोर्ट मिलता नजर आया है। और दूसरा, हल्दी का जो उत्पादन है इस बार पहले के मुकाबले ज़्यादा रह सकता है। हालांकि विंटर सीज़न है, विंटर सीज़न में हल्दी की जो खप कंजप्शन है, जो खपत है, थोड़ी बढ़ जाती है, लेकिन हल्दी जीरा और धनिया के मुकाबले थोड़ा कम ही मुनाफा इस बार देती नजर आएगी। जब तक, जब तक हल्दी की कोई काफ़ी अच्छी बेहतरीन निर्यात मांग निकल के सामने नहीं आ जाती है, तब तक हल्दी की कीमतों में कोई बड़ी लंबी तेजी की उम्मीद नहीं है। शादी ब्याह के सीज़न के चलते हल्दी की कीमतों को भले ही सपोर्ट मिल जाए, लेकिन फंडामेंटली देखा जाए तो हल्दी के फंडामेंटल्स इतने मजबूत नहीं है, क्योंकि बुआई का रकबा बड़ा है और प्रोडक्शन भी ज़्यादा रह सक-, रह सकता है। तो हल्दी में जो तेज़ी है वो धनिया और जीरे के मुकाबले थोड़ी कम ही देखने को मिलेगी, अभी ऐसा एक्सपर्ट्स का मानना है। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की, तो हम देख रहे हैं ग्वार गम का दिसंबर वायदा ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर पर कारोबार कर रहा है, साढ़े पाँच फीसदी का निचला सर्किट है। और ग्वार सीड का दिसंबर वायदा छः हज़ार सत्तर पर कारोबार कर रहा है, साढ़े तीन फीसदी की गिरावट के साथ। हम देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड एक बार फिर से एक अच्छी रैली के बाद एक बार फिर से गिरावट के साथ कारोबार करते नजर आ रहे हैं। और ग्वार गम ग्वार सीड की कीमतों में जो गिरावट का जो माहौल है अब ये धीरे-धीरे और गहराता जा रहा है। दरअसल ग्वार की कीमतों में ग्वार की कीमतों में जो तेज़ी बनती नज़र आई थी एकदम से, वो इतनी फंडामेंटल्स के बनते नज़र नहीं आई थी जितनी स्पेकुलेशन के चलते ब-, बनती नज़र आई थी। ग्वार की कीमत, ग्वार में हवाबाजी ज़्यादा देखने को मिली थी कि ग्वार के जो फंडामेंटल्स हैं मजबूत हैं और बुआई का जो रकबा है घटा है। ऐसा है कि प्रोडक्शन इस बार कम रह सकता है ग्वार का और इंडस्ट्रियल डिमांड भी ठीक-ठाक देखने को मिली थी, लेकिन वो उस अनुपात में भी नहीं थी, उस रेशियो में भी नहीं थी कि ग्वार की कीमतों में इतनी शानदार और इतनी अच्छी तेज़ी निकल के सामने आए, जिसकी वजह से हमने ग्वार की कीमतों को तेरह तेरह हज़ार तक जाते हुए देखा था। लेकिन अब देख रहे हैं कि स्पेकुलेशन थोड़ा कम हुआ है और जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में अभी एक बार फिर से निचले सर्किट लगते नज़र आ रहे हैं। और अभी भी ऐसा देखने को मिल सकता है कि ग्वार की कीमतों में सट्टेबाजी बढ़े और जो कीमतें एक बार फिर से तेज़ी की ओर अग्रसर हों। तो ग्वार के कारोबारियों को काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के चलने की ज़रूरत है, क्योंकि ग्वार एक ऐसी कमोडिटी है जो ख़राब नहीं होती है, सालों साल तक लोग इसे स्टॉक करके रखते हैं, होल्ड करके चलते हैं। क्योंकि पहले भी हमने देखा है साल 2012-13 में कि ग्वार की कीमतों में के क्या रेट्स मिल, की ग्वार की क्या रेट्स मिलते नज़र आए थे, ग्वार ने, ग्वार में कितनी अच्छी चांदी देखने को मिली थी। लेकिन अब ग्वार की जो कीमतें हैं ऊपरी स्तर से गिरावट के साथ कारोबार करती नज़र आ रही हैं। तो ग्वार के जो ट्रेडर्स हैं और जो कारोबारी हैं उनको काफ़ी ज़्यादा संभल के चलने की ज़रूरत है। आपको बता दें कि इस बार ग्वार का जो उत्पादन है पिछले साल के मुकाबले लगभग आधा रह सकता है। और दूसरा, एनसीडीएक्स ने ग्वार का जो मार्जिन है वो बढ़ा दिया था, जो एडिशनल मार्जिन अगस्त में पाँच फीसदी लगाया था, और अब एनसीडीएक्स ने एक बार फिर से ग्वार पर मार्जिन बढ़ा दिया है, एडिशनल मार्जिन ई ई ए एस एम बढ़ा दिया है, जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में एक गिरावट वाला माहौल देखने को मिला है। तो ओवरऑल रुझान अभी ग्वार की कीमतों में ऐसा ही बना रहेगा, कभी ऊपरा सर्किट, कभी ऊपरी सर्किट तो कभी निचले सर्किट ग्वार की कीमतों में देखने को मिलते रहेंगे। और हमने बीच में भी देखा था कि जो crude के जो भाव लगातार बढ़ रहे थे, crude की कीमतों में ज़्यादा भाव बढ़ने की वजह से ग्वार की कीमतों में भी एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी। लेकिन एक सोचने वाली बात यह भी है कि अगर जनवरी 2021 से अब तक ग्वार की कीमतों में तेज़ी की ओर नज़र डालें तो 100 फीसदी से ऊपर की तेज़ी ग्वार दिखा चुका है। और अगर किसी भी इंडस्ट्री के लिए किसी भी प्रोडक्ट या किसी भी रॉ मटेरियल की जो कीमतें हैं वो ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो उसके ऑल्टरनेटिव्स की ओर ज़्यादा बढ़ती है। और हमने ये भी देखा है कि ऑल्टरनेटिव्स की ओर बढ़ती है और markets के अंदर ग्वार के जो ऑल्टरनेटिव्स हैं वो सस्ती दरों पर मौजूद हैं, जिसकी वजह से ऐसा हो सकता है कि जो इंडस्ट्रियल डिमांड है ग्वार की जगह उसके ऑल्टरनेटिव्स पर शिफ्ट होती नज़र आए, जिसकी वजह से ग्वार की कीमतों में कुछ और नरमी भी देखने को मिल सकती है। आपको बता दें, हमारे एक्सपर्ट केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया के मुताबिक ग्वार सीड में खरीदारी करने या फिर इसका ट्रेंड एक्चुअल में कैसा रह सकता है ये जानने के लिए कम से कम आपको चौवन सौ के लेवल का इंतज़ार करना चाहिए और ग्वार गम में 9500 से 9800 का लेवल का इंतज़ार करना चाहिए, तब जाके इसका जो ट्रेंड है पॉजिटिव रहेगा नेगेटिव रहेगा, तब जाके पता चल सकता है। और ये भी तब, वो भी तब पता चल पाएगा जब इसमें वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपनाई जाएगी। थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए, दामों को निचले स्तर पर आने का इंतज़ार करना चाहिए और उसके बाद फिर वहाँ से markets को देखना चाहिए, फंडामेंटल्स देखने चाहिए कि कैसे बनते नज़र आ रहे हैं, तब वो ग्वार की एक्चुअल कीमत को तय करेंगे। वरना किस दिन छः फीसदी का ऊपरी सर्किट तो उसके दो तीन दिन के बाद ही निचला सर्किट, ऐसे ही वॉलेटिलिटी उठापटक सट्टेबाजी के चलते चलता रहेगा।
आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ से अब सोयाबीन की। तो सोयाबीन का दिसंबर वायदा देख रहे हैं हम चौंसठ सौ उनतीस पर कारोबार कर रहा है। छः फीसदी का ऊपरी सर्किट आज सोयाबीन की कीमतों में लगता नजर आ रहा है। हम देख रहे हैं कि सोयाबीन, जो सोयाबीन मंडियों में नीचे में 1700 1500 रुपए क्विंटल तक बिकती नजर आ रही थी, अब वही सोयाबीन एक बार फिर से तेजी की ओर अग्रसर हो रही है। सोयाबीन की कीमतों में लगातार अब तेजी बढ़ती नजर आ रही है। आपको बता दें कि इस बार सोपा के द्वारा आंकड़े दिए गए हैं कि सोयाबीन की जो उत्पादन, सोयाबीन का जो प्रोडक्शन है पहले के मुकाबले इस बार ज़्यादा रह सकता है, चौदह फीसदी उत्पादन ज़्यादा रह सकता है। लगभग 119 लाख टन सोयाबीन का उत्पादन मान के चलिए कि इतना सोप, सोपा के द्वारा आंकड़ा दिया गया है सोयाबीन के उत्पादन का। लेकिन मौजूदा साल में हमने बे मानसून में भारी बारिश के चलते सोयाबीन की जो फसलें हैं बड़े पैमाने पर ख़राब भी होते देखी हैं, जिसकी वजह से सोयाबीन का जो उत्पादन है वो कहीं ना कहीं ज़रूर इम्पैक्ट होता हुआ नज़र आएगा। और किसान इस बात के लिए इस, इस बात पर अड़े हुए हैं कि सोयाबीन का जो उत्पादन है इतना देखने को नहीं मिल सकता है। और दूसरा, किसानों को मंडियों में सोयाबीन के दाम अच्छे नहीं मिले थे क्योंकि उन्होंने जो महंगा बीज है वो उसे खरीद कर सोयाबीन की बुआई की थी और मंडियों में MSP का आधा भी रेट उन्हें मिलता नजर आया, जिसकी वजह से किसानों ने सोयाबीन बेचनी अब कम कर दी है या फिर ऐसा भी कर सकते हैं, कह सकते हैं कि धीरे-धीरे बंद कर रहे हैं। मंडियों में शुरुआती दिनों में सोयाबीन की आवकों का प्रेशर देखने को मिला था, लेकिन अब कम कीमत मिलने के चक्कर में किसानों ने सोयाबीन को होल्ड करना शुरू कर दिया है, स्टॉक करना शुरू कर दिया है। किसानों का कहना है कि जब तक उन्हें सोयाबीन का भाव 8000 या 10000 क्विंटल नहीं मिलेगा, जब तक उनकी लागत नहीं निकलेगी, तब तक सोयाबीन को नहीं बेचेंगे, चाहे 5-6 महीने तक का इंतज़ार भी क्यों ना करना पड़े, अगले साल तक भी इंतज़ार क्यों ना करना पड़े, बेचेंगे तभी जब 8000 या 10000 के लेवल्स देखने को मिलेंगे। और वही हम देख भी रहे हैं कि वायदा में जो सोयाबीन नीचे में 5000, 5100, 5200 तक जाती नज़र आई थी, अब वही सोयाबीन ऊपर में 6400 तक जाती नज़र आ रही है। सोयाबीन एक बार फिर से तेजी की ओर जाती नज़र आ रही है। आज वायदा बाजार में सोयाबीन की कीमतों में छह फीसदी का ऊपरी सर्किट भी देखने को मिल चुका है। दरअसल सिर्फ यही कुछ फैक्टर्स नहीं है जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। आ, बात की जाए यहाँ से अगर सोयाबीन की क्रशिंग की, पेराई की, तो वो भी थोड़ी कम ही देखने को मिली है पहले के मुकाबले। अब इसके कुछ रीजंस हैं। पहला रीज़न तो ये है कि एक्सपोर्ट की जो सोयाबीन का जो एक्सपोर्ट है वो नहीं हो रहा है। दूसरा, जो सोया खली सरकार ने जो सोयाबीन मील आयात करने का फैसला लिया तो उसकी वजह से गिरावट तो आई थी, लेकिन उसका जो यूज़ है वो इतना देखने को नहीं मिल रहा है। और मार्केट्स के अंदर सोया खली, जिसको सोयाबीन मील भी कहा जाता है, सोया oil केक भी कहा जाता है, वो मार्केट में अच्छी मात्रा में मौजूद है। फिर भी जो पोल्ट्री इंडस्ट्री है वो तब भी मांग कर रही है कि उसकी जो अवधि है आयात करने की वो बढ़ा दी जाए सोया खली की। अब अगर पोल्ट्री की इतनी ही डिमांड है तो एक क्वेश्चन निकल के सामने आता है, एक सवाल निकल के सामने आता है, अगर पोल्ट्री की इतनी डिमांड है तो जो सोया खली पहले से आयात हो चुकी है, जो आयातित सोया खली है, वो इतने बड़ी मात्रा में मौजूद क्यों है मार्केट markets के अंदर, बाज़ारों के अंदर, उसकी खपत क्यों नहीं हो रही अगर पोल्ट्री इंडस्ट्री की इतनी डिमांड है? पहला सोयाबीन किसानों का ये सवाल आता है। दूसरा ये भी सवाल निकल के सामने आ रहा है कि अगर प्रोडक्शन ज़्यादा है, अब सोपा ने आंकड़े दिए हैं, तो अगर उत्पादन ज़्यादा है और एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है तब भी सोयाबीन के दाम क्यों बढ़ रहे हैं? क्या इसके अंदर स्पेकुलेशन यानी कि जो सट्टेबाजी है फिर से चालू हो गई है, जैसे कि पोल्ट्री इंडस्ट्री मांग कर रही है कि सोया खली का जो आयात की जो डेट है, जो तिथि है वो बढ़ा दी जाए और एनसीडीएक्स पर सोयाबीन का जो वायदा बाजार है, जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है, उस पर बैन लगाया जाए, उस पर रोक लगाई जाए, जिसकी वजह से सोयाबीन की जो कीमतें हैं कुछ कम होते नजर आए। अगर सोयाबीन की MSP पर नज़र डालें और मौजूदा दरों पर नज़र डालें तो ऑलमोस्ट डबल ही है, लेकिन किसानों का काफ़ी बड़े पैमाने पर नुकसान भी हुआ है और उनके नुकसान की भरपाई अभी तक नहीं हो पाई है। कैसा भी उनको अभी तक मुआवजा भी नहीं मिला है, जिसकी वजह से जो किसान हैं वो भी होल्ड करके चल रहे हैं। तो ये कुछ सवाल हैं कि मांग है तो मौजूदा सोया खली की खपत क्यों नहीं हो रही है। दूसरा, क्या सोयाबीन की में क्या सोयाबीन के अंदर फिर से सट्टेबाजी ज़्यादा देखने को मिल रही है और इसी सट्टेबाजी के चलते क्या सोयाबीन एक बार फिर से वही लेवल्स दिखला देगी जो अगस्त सितंबर के महीने में दस दस ग्यारह ग्यारह हज़ार के लेवल्स दिखलाए थे वायदा बाज़ारों के अंदर? तो ये कुछ सवाल हैं जिन जिनको लेकर जो इंडस्ट्रियल बॉडीज़ हैं और जो किसान हैं, जो ट्रेडर्स हैं, वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि सोयाबीन में अब एक्चुअल आगे जो रहने वाला है मार्केट वो कैसा रहने वाला है, तेज़ी में रहेगा या फिर मंदी की ओर रहेगा। तो ये कुछ सवाल हैं जिसको लेकर काफ़ी अनिश्चितता का माहौल बनता नज़र आ रहा है। लेकिन ओवरऑल हम देख रहे हैं कि सोयाबीन की कीमतों में अभी तेज़ी देखने को मिल रही है, चाहे सट्टेबाजी के चलते देखने को मिल रही हो या फिर सोयाबीन का स्टॉक करने के चलते। सोयाबीन की कीमतों में तेज़ी है, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट वालों को उनका प्रॉफिट मिल रहा है और किसानों को भी अब अच्छी कीमत मिलनी शुरू हो गई है। और किसानों को अभी भी यही उम्मीद है कि जो सोयाबीन है उनको उनकी कीमत आगे जाके सोयाबीन की और अच्छी मिलती नज़र आ जाए।
तो ये था छोटा सा कमोडिटी बाज़ार का अपडेट। आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं वो हमारे YouTube channel market times TV को सब्सक्राइब करना ना भूल ना भूलें। फिलहाल बाज़ार की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना रहेगा Market Times TV पर।